अगर आप भी जैविक कल्चर को Multiply करना चाहते हैं या फिर Multiply करने की विधि जानना चाहते हैं तो ये वाला वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए। मैं आज आपको गोबर की खाद में जो हमारी जो जैविक कल्चर होते हैं, जिसमें psb होता है, एजोटोबैक्टर, kmb होता है, साथ ही साथ ट्राइकोडर्मा वगैरह भी जो होते हैं, उनको किस तरीके से Multiply करें गोबर खाद में, उसमें उसके बारे में आज मैं बताने वाला हूँ। तो ये जो आप देख रहे हैं, मेरे पास दो कल्चर है, एक एजोटोबैक्टर और दूसरा है psb कल्चर, जो कि नाइट्रोजन और फास्फोरस के लिए उपलब्ध कराते हैं पौधे को। तो ये जो दोनों कल्चर है, इसको गोबर की खाद में हम Multiply करेंगे। गोबर की खाद में Multiply करने के लिए गोबर में नमी होना आवश्यक है। इतना नमी रहे कि उसको मुट्ठी बांधने पर उसमें पानी न निथरे, इतना आपको नमी रखना है। मेरे वाले जो गोबर खाद में एक उचित मात्रा में नमी बनी हुई है, क्योंकि मैं इसको हमेशा ढक के रखता हूँ। तो इस तरीके से जो मेरे गोबर की खाद है, इसमें अभी हम लोग इसको Multiply करने का विधि आपको बताऊंगा। ये जो जैविक कल्चर है, इसको Multiply करने का कुछ बेनिफिट होता है, जैसे कि एक किलो जो एजोटोबैक्टर है उसको अगर हम लोग गोबर की खाद में मिला देते हैं और कम से कम पंद्रह बीस दिन रख देते हैं, तो उससे क्या है कि वो डबल तिबल चौबल दस दस गुना तक भी हो जाते हैं, क्योंकि उनको अच्छे से उनमें मतलब उनके लायक जो खाने की चीज़ें उसमें मिल जाती हैं। तो ये चीज़ को अगर हम लोग गोबर की खाद में Multiply करने के बाद अगर मैं खेत में डालूँ, तो जिस खेत में मेरे को तीन किलो से लेके पाँच किलो तक देना पड़े पड़ेगा, तो उसमें एक किलो जो ये जो एजोटो या फिर psb है उससे मेरा काम चल जाएगा। तो इससे क्या होगा कि जो मेरे ये जैविक कल्चर है उसकी बचत होगी और गोबर में अच्छे तरीके से Multiply होंगे। इसमें एक एक बेनिफिट और भी रहता है कि अगर आप गोबर में Multiply करते हैं तो जैसे कि अभी सीज़न आने वाला है तो आप इसको पहले से रेडी कर सकते हैं। तो जब तक खेत में नमी नहीं है तब तक आप गोबर की खाद में उसको Multiply कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको उसको मिला देना रहता है। बेस्ट ये है कि जो गोबर की खाद है वो ज़मीन पे रहे तो अच्छा है, क्योंकि उसको फावड़े से फैलाने में इजी होता है। मेरा वाला ये जो वर्मी बेड में बना हुआ है तो इसमें मेरे को थोड़ा परेशानी हो रहा है मिलाने तक, क्योंकि नीचे तक मिल नहीं पा रहा है, क्योंकि मेरा वर्मी बेड पूरी तरीके से गोबर से भरा हुआ है। अगर यही चीज़ मिट्टी में रहता या फिर जो बाहर रहता तो ढेर ढेर टाइप से रहता तो आसानी से आप उसमें मिला सकते हैं। तो कोशिश करिए कि जो आपकी गोबर की खाद है उसको बाहर ढेर बना के रखिए। तो इस तरीके से मिलाने के बाद जो है फावड़े में उसको अच्छे तरीके से मिक्स करना रहता है। चूँकि मेरा वर्मी बेड में भरा हुआ है तो मैं ऊपर ऊपर अभी मिक्स कर रहा हूँ, लेकिन अगले बार जो है मैं इसको बाहर निकालूंगा और जब मैं बाहर निकालूंगा तो ये पलटी हो जाएगा। पलटी होने के बाद फिर इसमें थोड़ी मात्रा जो मैंने बचा के रखा है उसको दे के भी इसको मैं कंटिन्यू Multiply करूँगा। तो इस तरीके से Multiply करना बहुत ही बेहतर है और इससे जो है हमारी जो जैविक कल्चर एक उच्च गुणवत्ता की जैविक कल्चर हमको प्राप्त होती है। और इसको मिक्स करने के बाद एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि इसको टाट या फिर जो पलारी होती है, जो भी आपके पास माध्यम रहे, मैं पलारी के माध्यम से उसको ढक दे रहा हूँ। इसको ढकने से क्या होता है कि उसमें बराबर नमी बनी रहती है और इसको ढक के रखना अनिवार्य होता है। डायरेक्ट धूप इसमें पड़नी नहीं चाहिए जितने भी कल्चर वगैरह होते हैं। तो इसका थोड़ा सा विशेष ध्यान रखिए।
आपके पास जो टाट होती है तो टाट उसमें दे के ऊपर से पानी छिड़क सकते हैं, या फिर ऐसी पलारी दे के भी ऊपर पानी छिड़क सकते हैं कि डायरेक्ट जो सनलाइट है वो उसमें पड़नी नहीं चाहिए। और इससे क्या होगा कि वो नमी भी बनी रहेगी और उसके साथ साथ वो अपनी Multiply करने की जो प्रक्रिया है वो धीरे धीरे करते रहेंगे। तो ये इतना है Multiply करने का तरीका, इसको मैं कई बार करता हूँ। और जो भी हल्दी, अदरक या फिर जो ऐसी क्रॉप होती है जिसमें जो इसकी रिक्वायर होती है तो उसमें मैं बाद में लेके इसको रोपाई के टाइम या फिर बीजाई के समय दे देता हूँ। तो इस तरीके से आप भी Multiply कर सकते हैं। इससे संबंधित कुछ भी आपके सवाल है तो प्लीज़ आप नीचे में कमेंट जरूर करिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।